तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है। अ, अच्छे से समझना इस क्वेश्चन को क्योंकि ये कॉन्सेप्ट काफ़ी टाइम से यूज होता है। तो मैं कोशिश करता हूँ कि तुम्हें बेहतर, अ, first minima, uh, first minima adjacent to the central maxima of a single diffraction pattern. तो जब सिंगल डिफ्रैक्शन पैटर्न होता है तो उस सिंगल डिफ्रैक्शन पैटर्न में जो यहाँ पे एक सिंगल स्लिट है और उसको मैं यहाँ से तुम मैं ऐसे इसको बना देता हूँ, कुछ ऐसे, तो ऐसे थोड़ा सा सिंगल स्लिट में ये सेपरेशन बना देता हूँ। ये जो डिस्टेंस है that is distance, ये, चलो ए मान लेता हूँ पूरा डिस्टेंस, और इनके जो मिड पॉइंट है वो ये लाइन मिड पॉइंट से परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे यहाँ पे स्क्रीन रखा हुआ और यहाँ पर ऐसे कुछ सेंट्रल मैक्सिमा बनता है फिर एंड सो ऑन। तो यहाँ ये जो है वो सेंट्रल मैक्सिमा है और यहाँ फर्स्ट मिनिमा है। तो यहाँ से जो इस एज से यहाँ से जो रे जाएगी ऐसे कुछ वेव फ्रंट ऐसे जाएँगे यहाँ से, और ये वाली जो चीज़ है यहाँ से एक रे ऐसे मान लो, ठीक है। एज ऑफ द स्लिट क्या बोला in Huygens phase difference wavelets from the, यहाँ से जो वेवलेट्स जो पॉइंट ए और पॉइंट बी से जो वेवलेट्स यहाँ पर पॉइंट सी पर सुपरपोजिशन हो रहा है यहाँ पे, तो ये पूछ रहा है कि wavelet the mid point से जो जा रही है तो phase difference between the edge और मिड पॉइंट, जो मिड पॉइंट से जा रही है, एक और मुझे लेना पड़ेगा कि जो मिड पॉइंट से जा रही है वो मैं यहाँ से कंसीडर कर, कर लेता हूँ। तो मिड पॉइंट ये, ये वाली अच्छे से देखना, तो ये, ये इसका मिड पॉइंट है, that is एक यहाँ से जा रही है। तो ये पूछ रहा है जो ये ग्रीन वाली है और ये रेड वाली जो एज से जा रही है, इनमें फेज का डिफरेंस डेल्टा फाई कितना होगा। तो, तो अगर इन दोनों में मुझे फेज का डिफरेंस देखना है तो मैं यहाँ इन दोनों में पाथ का डिफरेंस निकाल लूँगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि पाथ डिफरेंस पता होगा तो पाथ डिफरेंस और phase डिफरेंस में फार्मूला मुझे याद है कि phase difference delta phi is equal to two pi lambda multiplied by delta x. तो अब हमें पाथ डिफरेंस निकालना पड़ेगा इन दोनों में, तो इस इन दोनों में यहाँ से एक परपेंडिकुलर डाल दो, इसको इस ट्रायंगल को मैं यहाँ जूम करके बनाता हूँ, तो एक रे यहाँ से गई और ये मिड पॉइंट है, this is, uh, एक यहाँ से गई, तो ये आ जाएगा ए बाई टू क्योंकि मिड पॉइंट है, और यहाँ से परपेंडिकुलर डाल दोगे तो ये एंगल कुछ अगर थीटा है तो ये जो है पाथ डिफरेंस डेल्टा एक्स, तो जो यहाँ से साइन थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी that is delta x upon A by two, मतलब ये आ जाएगा Two delta x upon a, this is the value of the sine theta. यहाँ से साइन थीटा की वैल्यू आ जाएगी, तो अपने पास जो पाथ का डिफरेंस आ जाएगा इन दोनों रे में delta x is equal to ये आ जाएगा ए साइन थीटा अपान यहाँ से टू। अब फर्स्ट, अगर फर्स्ट जनरल मिनिमा जो है, जनरल जनरल जो है मिनिमा का क्या कंडीशन है, पढ़े होगे आप, जनरल मिनिमा का कंडीशन है path difference delta x is equal to n n lambda is equal to यहाँ से ए साइन थीटा, या तुम इसको ऐसे भी लिखते हो कि path difference is equal to a sine theta even multiple of lambda by two, ठीक है ना, समझ रहे हो। और मिनिमा के लिए, मैक्सिमा के लिए यही path difference delta x is equal to a sine theta odd multiple of lambda by two, two n plus one और यहाँ से लैम्डा बाई टू। ध्यान रखना इन दोनों में जो एन की स्टार्टिंग है वन टू थ्री से स्टार्ट है, ठीक ना। तो यहाँ से तुम ये वाली इसमें मैं फर्स्ट, अगर फर्स्ट मिनिमा के लिए कंडीशन लगाऊंगा, फर्स्ट मिनिमा के लिए, तो एन की वैल्यू वन आ जाएगी। तो यहाँ से ए साइन थीटा, ये a sine theta is equal to यहाँ से वन रखोगे तो ए लैम्डा आ जाएगा, मतलब साइन थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी लैम्डा अपान ए। और ये लैम्डा अपान ए, एक काम करो इस ऊपर वाले इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन में रख दो। तो जैसे ही फर्स्ट इक्वेशन में रखोगे यहाँ से साइन थीटा की वैल्यू या नहीं तो इसी में रख दो ना, इस वाले इक्वेशन में रख दो, delta x is equal to a by two sine theta. तो अगर इसमें रखोगे तो डेल्टा एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी ए बाई टू और साइन थीटा की वैल्यू लैम्डा अपान ए। तो यहाँ से तुम देखोगे ए ए खत्म हो गया तो पाथ डिफरेंस आ गया लैम्डा बाई टू, जो कि हमें चाहिए था, ठीक है। मैं थोड़ा डिटेल में इसलिए अच्छे से समझाता हूँ कि बहुत सारे बच्चों को डिफ्रैक्शन क्लियर नहीं होता है यार, ठीक है ना। और अगर तुम्हें मज़ा आया तो अच्छे से लिखना कमेंट में, हाँ बहुत सर अच्छे से समझ में आ गया, हाई लिख देना मज़ा आया, ठीक है। तो delta x is equal to path difference is equal to lambda by two, तो पाथ डिफरेंस तो phase difference delta phi is equal to two pi यहाँ से लैम्डा और delta x is equal to lambda by two, तो लैम्डा लैम्डा कुल मिला के पाई, तो फेज डिफरेंस आ गया pi. This is the final solution of this problem, that is अपना ए ऑप्शन इसमें मैच कर जाता है। Thank you.